जहां का इंसाफ के खास मुदाकात में हमारे साथ समाजवादी पार्टी लीडर और उत्तर परदेश में काफी दोरे कर चुके हैं, अभी फिल वक्त मुंबई आये हुए हैं अइसी सक्सियत जो मौताजी तारूफ नहीं इन्होंने उत्तर परदेश से एलेक्शन भी लड़ा और समाजवादी में काफी दिनों से सरगर में अबन हैं आसिप सिंधिकी सहाब जो के ताजीर होने के साथ साथ समाजवादी में एक अहम मुकाम रखते हैं असिप सिंधिकी सहाब जी बताए किस तरह से उत्तर परदेश में जो सरगर्मिया है वो उरूच पर है जो बताया जा रहा है कि लखिंपूर खीरी का मामला है उसको सियासी रंग ले रहे हैं समाजवादी उसकी तमाम जमाते हैं और एक तरह से बीजेपी के खिलाफ माहौल तयार करने का घथकंड़ा आपके हाथ लग गया है और पूरा जो मामला है एलेक्शन करेब होने की वफे से इस तरह से कोशिश की जा रहे हैं किस तरह से बीजेपी लीडरान और को टार्ग सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया आदा करता हूं कि आपने मुझे इस काबिल समझा है कि मैं आपको इतना इंटर्वी दे सकूं जो लखिंपूर की बात आप कह रहे हैं यह तो तहरे के सारी अदर पाटिया जो भी है वो इस लखिंपूर के जो हाथसा हुआ उसके बाद सारे लोग इसको पकड़ने पर लग गए हैं और रही बात श्री अकलेश यादो जी की वो शुरू से जब से किसान आंदूलन चालूए तब से उनके सपोर्ट में हैं तो में देखा जाता है कि अक्सर मुसल्मान कश्मकश के आलम में होते हैं कि वो किस तरफ चाहे क्योंकि अब तो जो है मामला MIM का है और दूसरी जमाते भी मुतहिद होकर एक इत्यात कायन कर रही है तो ऐसे में समाजवादी पार्टी का क्या चांस है कि यूपी में उसकी सरका बनेंगे गे मुसल्मान बहुत समझदार है और अब और बहुत अच्छे से समझ गया है कि कि पाहरी लोग जो आते हैं और जो हमारा बटवारा करके चले जाते हैं तो मुसल्मान काफी समझदार है और काफी सोच समझ के इस वक्त समाजवादी को होड़ देने जा रहा है और हमारी परस्नली राष्ट्री अध्यक जी से बात हुई है अखले शादु जी से श्रीय अखले शादु जी से मुसल्मान इस वक्त बटने नहीं जा रहा है क्योंके मुसल्मान बहुत समिजदार हो गया है नहीं बताए यह भी जाता है कि मुस्लिम लीडर्शिप को समाजवादी में और तमाम पार्टियों में नजर अंदास किया जाता है उसके फिरस्पी आवेजी जाता है ऐसा नहीं है.. जो खहर है गलत बात है इसा हो तो हम लोगोंे को क्यों बार-बार बुल मुलाया जाता है किस लिए कहा जाता है आइसा नहीं है और दॉलमान को बहुत तवज्जे मिंदा जा रहा है और ययकीन माने है अगर सरकार बढ़ेगी तो इस बार मुसर्मानों के लिए हम लोग बैठके श्री अकलेश जादुजी से अपनी एक हिसाब से मान रखेंगे. परिवतन यात्रा निकाली जा रही है, ये कहा जा रहा है कि समाजवादी जो है वो 400 से उपर सीटे लाएगी, तो इसका क्या कॉंसेट है? देखें, लोगों का जोज तो आप देखी रहे है, आज किसी गाव में अगर 100 परसन इंसान है तो 90 परसन समाजवादी के साथ है, ये आप कैसे कह सकते हैं? ये तो लोग बत कह रहे हैं सर, लोग बता रहे हैं जो यातरा निकल रही है उसमें दिकरा जनादार क्या आ रहा है हमारे साथ है, ये बीजेपी का आप देख लिजे नो सर, बुलाया जाता है, हम तो ग्राउंड वक देख रहे हैं, वो भाड़े पर बस करके गारियां करके लोगों को बुलायाते हैं अपनी जन्सभा में, वो बुलाया जाते हैं, हमारे ये किसी को बुलाना नहीं पड़त लोग खुझ से आते हैं, अपनी मुखबत प्यार चाहते हैं, उत्तर परदेश में जो हाला थे, जैसे के मुझफर नगर हो गया था, मुसलिम फसादात पर मुसल्मानों पर अपसान होता है, और कोई भी पार्टी ऐसे नहीं होती, जो मुसल्मानों के साथ दे, इस तरह से समाजवदी वाले तो यादों पर लड़ते हैं, डलिट पार्टी अगर लड़ती है तो मायवदी तो पर लड़ती है और ठाकोर और खाहुर्रा रामनों के हिस पर पर एक्शन लड़ा जाता है, जो मुसल्मान का कॉंसेट इस कंसेप में आता है समाजवादी जो है यादो और मुसल्मान के नाम पे लड़ती है नहीं ऐसा तो हमने कभी देखा रहे हैं आपने देखा नहीं मगर जमीनी हर्किकत यह है आजम खान की अहलत की होगी इसके लिए हम लो बहुत प्रहास कर रहे हों बहुत उमीद कर रहे हैं के बहुत जल से जल अपनी वापस से अपने मुकाम पे आ जाएंगे नहीं तो यूपी में कहीं न कहीं जो है आज बीजेपी की सरकार का तो आप देखी रहे हैं बीजेपी की सरकार में लखीमपूर में इतना खुले आम कांट हो रहा है तो आजम खान जैसे को बीजेपी की सरकार की वज़े से लगाशन देखने में आ रहा है कि विजएपी की सरकार ही नहीं समाजवादी की आजमकान को भुला चुकी है नहीं ऐसा नहीं है, आपको यह किसी ने बताया होगा गलत ख़बर है, अकलेश यादो जी बराबर उनका ख्याल रखते हैं, बराबर उनके टच में रहते हैं, उनके घरवालों के टच में रहते हैं, बहुत जल्द ही है कि रहने मेरी तो उनकी जो लॉयर जो इस वक्त देख मुझे यह कहा है कि बहुत बहुत उपर वाला चाहेगा तो दो तीन हफते के अंदर इंशालला घर में आ जाएगे, फिर हफते दस दिन में आप तो चनौब भी डिक्लियर हो गया, मई में होने जा रहा है, तो इंशालला आजम खान जी फिर से अपने फॉम में आ जाएंग मुसल्मान जो है, वो ISP के साथ है, इन्होंने इस तरह का दावा किया है, लेकिन अब देखना ये है कि एलेक्शन में मुसल्मान किस करवट बैटते हैं, आसिर सिदीकी ने बताया कि इस तरह से आजम खान का सवाल है, आजम खान समाजमदी पार्टी के सीनियर लीडर है और वो पार्टी के साथ है, इसलिए मुसल्मान लीडर्शिप को नजर अंदास करने का कोई सवाली पैदा नहीं होता, फरान सिदीक के साथ मोहमद जावेशेग जहां का इंसाब